नमस्कार, मैं हूं शुभी और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में कोरोना संक्रमण पर काबू पाते हुए नीतीश सरकार ने एक अहम और बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि 50% उपस्थिति के साथ आज स्कूल खोले जा रहे हैं। आज से ही अगर हम बात करें ग्यारहवीं बारहवीं कक्षा के विद्यार्थी स्कूल में पढ़ाई करने लगेंगे। इसके अलावा ग्यारहवीं से लेकर ऊपर तक जो भी कॉलेज हैं, संस्थान हैं, सभी खोले जा चुके हैं। इसके अलावा क्या कुछ जानकारी है आपको विस्तार से बताते हैं। Bihar में कोरोना संक्रमण की स्थिति काबू होते ही नीतीश सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। बिहार सरकार के नए फैसले के तहत आज यानी सोमवार से सभी शैक्षणिक संस्थान खुल जाएंगे। इस दौरान राज्य के ग्यारहवीं बारहवीं के सभी स्कूल, सभी डिग्री कॉलेज, सभी सरकारी व निजी विश्वविद्यालय और तकनीकी शिक्षण संस्थान कुल छात्र संख्या की पचास फीसदी उपस्थिति के साथ खोले जा सकेंगे। हालांकि सरकार ने स्कूल कॉलेजों को कोरोना गाइडलाइन का पालन करने की सख्त हिदायत दी है। यही नहीं, संस्थान के गेट पर ही थर्मल स्क्रीनिंग की व्यवस्था होगी। वैक्सीनेशन करा चुके शिक्षक और कर्मचारियों को ही प्रवेश की अनुमति होगी। बता दें कि कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की तीन अप्रैल को हुई बैठक में राज्य सरकार ने पांच अप्रैल से सभी शिक्षण संस्थानों को बंद रखने का निर्णय लिया था। अब नीतीश सरकार ने करीब अंठानवे दिन बाद इन्हें खोलने का फैसला लिया है। राज्य सरकार के नियमों के मुताबिक सभी कक्षाओं में विद्यार्थी के बीच कम से कम छह फीट की दूरी होगी, जबकि स्टाफ रूम, कार्यालय कक्ष, आगत कक्ष में भी यही नियम लागू रहेगा। संस्थान और स्कूल के सभी गेट आगमन व प्रस्थान के समय खोलकर रखने होंगे। हालांकि आने जाने के लिए अलग-अलग गेट तय करने होंगे। यही नहीं, जिन शिक्षण संस्थानों या विद्यालय में नामांकन अधिक है वह दो पालियों में संचालित किए जाएंगे। इसके अलावा विद्यालय समारोह, त्योहार आदि के आयोजन से बचने की हिदायत दी गई है। Bihar के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि कोरोना काल के बाद सोमवार से संस्थान खुल रहे हैं। विद्यार्थी, शिक्षक, अभिभावक सभी को शुभकामनाएं। रोग संक्रमण मुक्त वातावरण में अध्ययन कार्य चले। सभी कोरोना गाइडलाइन का पालन अवश्य करें। कोरोना संक्रमण का दौर इसी गति से नियंत्रण में रहा तो बची हुई कक्षाएं भी शुरू होंगी। बता दें कि Bihar में अब डेल्टा प्लस वेरिएंट का एक भी केस सामने नहीं आया है। कोरोना संक्रमण के मामलों में तेजी से गिरावट आई है। बीते दिनों अलग अलग जिलों में सैंपल लेकर डेल्टा प्लस की पुष्टि के लिए स्वास्थ्य विभाग ने उन्हें भुवनेश्वर और दिल्ली भेजा। दोनों जगहों से सैंपल की रिपोर्ट सरकार के पास आ गई। खुशी की बात यह है कि अब तक भेजे गए सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। बीते दिनों यह जानकारी स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने दी। तो स्कूल खोलने की बात करें तो आज से सोमवार से सभी शैक्षणिक संस्थान खोले जा चुके हैं। हालांकि एक से लेकर दसवीं तक की कक्षा के विद्यार्थी अभी भी विद्यालय नहीं जाएंगे, लेकिन ग्यारहवीं से बारहवीं के विद्यार्थी स्कूल जाएंगे और आगे विश्वविद्यालयों की भी पढ़ाई शुरू हो जाएगी सुचारू रूप से। लेकिन ध्यान कोरोना मानकों का रखना अनिवार्य होगा। शैक्षणिक संस्थानों को लेकर भी गाइडलाइंस जारी की गई है कि किस गाइडलाइन के तहत आपको स्कूलों का, विश्वविद्यालयों का संचालन करना है, जिसकी पूरी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दी है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।